श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का यह वीडियो भी बहुत ही खास होने वाला है। कल 26 सितंबर को पितृपक्ष का गुरुवार है और पितृपक्ष की नवमी तिथि है। कल सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है और रात्रि में गुरु पुष्य योग का निर्माण भी हो रहा है। इसीलिए आपको बहुत ही सरल और प्यारा उपाय करना है, वह भी चने की दाल से। देखिए, गुरुवार के दिन चने की दाल का उपयोग करने से स्वर्ण दान करने जितना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। देखिए, जब भी नवमी तिथि आती है वह हमारे जीवन के अंधकार को दूर करने वाली होती है। खासकर जब यह गुरुवार के दिन पड़ती है तो आपके सारे कार्य सिद्ध होने वाले हैं। और जब गुरुवार की नवमी तिथि आती है तो पीली चीजों का उपाय विशेष फलदायी होता है। आज के इस वीडियो में हम दो खास उपायों के बारे में बात करेंगे जो आपको गुरुवार की नवमी तिथि पर करने हैं। पितरों का उपकार हमारे ऊपर रहता है और इसे हम पितृ आरण कहते हैं। पितरों को धन्यवाद देने के लिए पितृपक्ष का यह पवित्र समय होता है। अगर हम पितरों को प्रसन्न करते हैं तो हमारे जीवन की समस्याएं दूर होती हैं, हमारे घर में धन की कमी नहीं रहती और परिवार में शांति बनी रहती है। तो चलिए अब जानते हैं उन दो उपायों के बारे में। यह दोनों उपाय पूज्य गुरुदेव पंडित Pradeep ji Mishra की कथा के हैं, तो इसलिए विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। अगर कुछ भी समझ में ना आए तो कमेंट में जरूर पूछना, और अगर आप आपके पितरों को सच्चे दिल से चाहते हैं ना, तुझे पितृदेव कमेंट में जरूर लिखना। पहला उपाय उन लोगों के लिए है जिनकी कमाई कम है और खर्चे बहुत ज्यादा हो जाते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो यह उपाय आपके लिए बहुत खास होने वाला है। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप भगवान शिव के सच्चे भक्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। पहले उपाय को विस्तार से समझते हैं। यह उपाय खासकर उन लोगों के लिए बहुत लाभदायक है जिनके घर में आमदनी कम है, खर्चे अधिक होते हैं, या फिर वे अपने जीवन में बार-बार आर्थिक समस्याओं का सामना कर रहे हैं। इस उपाय को पितृपक्ष की नवमी तिथि 26 सितंबर पर गुरुवार के दिन करना अत्यंत शुभ माना जाता है। चने की दाल से जुड़ा यह उपाय विशेष रूप से पितरों को प्रसन्न करता है। साथ ही भगवान विष्णु और भगवान शिव की कृपा भी प्राप्त होती है। सबसे पहले 41 चने की दाल लें। ध्यान रहे कि दाल खंडित नहीं होनी चाहिए, यानी दाल पूरी और साफ सुथरी होनी चाहिए। एक तांबे का पात्र लें और उसमें जल भरें। तांबे का पात्र पवित्रता और शक्ति का प्रतीक होता है और जल पवित्रता का कारक है। तांबे और जल का संयोजन पितरों को प्रसन्न करने के लिए बहुत प्रभावशाली माना जाता है। सबसे पहले 41 चने की दाल को एक कटोरी में थोड़े से जल के साथ रखें। इस दौरान अपने पितरों का स्मरण करें, उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करें और उनसे आशीर्वाद की प्रार्थना करें। पितरों से विनती करें कि वे आपके घर की सारी आर्थिक परेशानियों को दूर करें और सुख समृद्धि का आशीर्वाद दें।
अब 41 चने की दाल को तीन भागों में बांटना है। पहले हिस्से में 11 चने की दाल लें, दूसरे हिस्से में 21 चने की दाल लें, तीसरे हिस्से में 9 चने की दाल रखें। सबसे पहले 11 चने की दाल लें और तांबे के पात्र में जो जल भरा था उसमें डालें। इसके साथ ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 11 बार जाप करें। अब इस जल को लेकर केले के वृक्ष के पास जाएं। केले के पेड़ की जड़ में ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए यह जल अर्पित कर दें। ऐसा करने से पितर प्रसन्न होते हैं और भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है, जिससे जीवन में सुख और समृद्धि आती है। अब दूसरा, इस बार 21 चने की दाल लें और उसी तांबे के पात्र में जल भरकर उसमें डालें। इस जल को लेकर भगवान शिव के मंदिर जाएं। वहां जाकर शिवलिंग पर यह जल अर्पित करें और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। यह उपाय गुरुवार के दिन गुरु ग्रह को मजबूत करता है और भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इससे व्यक्ति के जीवन में आने वाली बाधाएं दूर होती हैं और धन समृद्धि में वृद्धि होती है। अब अंतिम चरण में नौ चने की दाल लें। इस दाल को एक रोटी के ऊपर रखें और थोड़ा सा गुड़ भी रोटी पर रखें। अब इस रोटी को किसी लाल या सफेद रंग की गौ माता को खिलाएं। यदि लाल रंग की गौ माता न मिले तो सफेद रंग की गौ माता को खिलाना भी शुभ होता है। जब आप यह रोटी खिलाएं तब ओम पितृदेवताभ्यो नमः मंत्र का जाप करें और पितरों से प्रार्थना करें कि वे आपके घर की समस्याओं को दूर करें और अपनी कृपा बनाए रखें। यह उपाय आप सुबह से लेकर सूर्यास्त तक कभी भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसे सूर्यास्त से पहले ही पूरा कर लें। सूर्यास्त के बाद यह उपाय प्रभावी नहीं माना जाता है। अगर किसी कारणवश आप नवमी तिथि पर यह उपाय नहीं कर पाते हैं तो अगले गुरुवार के दिन भी इसे कर सकते हैं। इस उपाय से पितर अत्यंत प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा से आपके जीवन में धन धान्य की कमी नहीं रहती, खर्चे कम होते हैं और आर्थिक समस्याओं का निवारण होता है। इस उपाय को पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करें और परिणाम स्वरूप आपको सकारात्मक फल जरूर प्राप्त होंगे। उपाय करते समय पवित्रता और श्रद्धा का विशेष ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं दूसरे विशेष उपाय। जी, दूसरा उपाय पितृपक्ष के दौरान घर में होने वाले अधिक खर्च और आर्थिक तंगी की समस्या को दूर करने के लिए किया जाता है। यह उपाय विशेष रूप से उन लोगों के लिए है जिनके घर में आमदनी तो कम होती है लेकिन खर्चे अधिक होते हैं।
इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ सामग्री चाहिए, जैसे एक स्टील की कटोरी, यदि उपलब्ध न हो तो स्टील का लोटा, कच्चा दूध, बिना उबाला हुआ दूध और दूर्वा घास, भगवान गणेश को चढ़ाने वाली घास। सबसे पहले आपको एक स्टील की कटोरी में कच्चा दूध भरना है। कच्चा दूध वह होता है जिसे उबाला नहीं गया हो और बिना शक्कर का हो। इस कटोरी में एक दूर्वा घास डालें और इसे घर में उस स्थान पर रखें जहां पितरों की पूजा या स्मरण किया जाता हो, जैसे मटके के पास रखे और वहां 11 या 108 बार पितरों को याद करें। ओम पितृ देवाय नमः का जाप कर सकते हैं। अब पितरों का ध्यान करते हुए उनसे प्रार्थना करें कि घर में जो खर्चे बढ़ रहे हैं और आमदनी कम हो रही है उस पर कृपा करें और इस समस्या का समाधान करें। पितरों से विनम्र निवेदन करें कि उनके आशीर्वाद से घर में धन की बचत हो और अनावश्यक खर्चों से मुक्ति मिले। इसके बाद यह कच्चा दूध और दूर्वा घास लेकर आपको अपने घर के पास स्थित पीपल के वृक्ष के पास जाना है। पीपल के वृक्ष की जड़ में दक्षिण दिशा की ओर मुख करके ओम पितृदेवताय नमः मंत्र का जाप करते हुए इस दूध और दूर्वा घास को अर्पित करें। ऐसा करने से पितर प्रसन्न होते हैं और उनके आशीर्वाद से घर में आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। पितरों की कृपा से घर की आमदनी में वृद्धि होती है और खर्चे कम होने लगते हैं। इस उपाय को पितृपक्ष के किसी भी दिन किया जा सकता है, लेकिन नवमी तिथि को इसका विशेष महत्व है। यह उपाय न केवल पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए है, बल्कि आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए भी अत्यंत प्रभावी माना जाता है। इसके प्रभाव से आपके जीवन में धन की कमी दूर हो जाएगी और खर्चों पर नियंत्रण हो जाएगा। यह दोनों उपाय बहुत ही प्रभावी हैं और इन्हें करने से पितरों की कृपा प्राप्त होगी। अगर आपको किसी भी उपाय से संबंधित कोई सवाल हो तो कमेंट में जरूर पूछें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।